हाँ सुना है तेरे दर्बार में दुखडे मिटाए जाते हैं दुनिया के ठुत्राए लोग यहाँ सीने से लगाए जाते हैं भगवान ने बड़े सुन्दर हाँ दिये हैं आप लगों को करम करने के लिए दिये हैं फिर से जेकर लगाओ बोलो जोत्राम जी महराज की जेरो वो मेरे को तीलाल खेला दे ओ जोत्राम जोत्राम जी महतारी और इस बज़न में सब की तालियां बजनी चाहिए क्योंकि शज़नों जहां तालियां बजती हैं दो कारण है मैं नास्तिक होकर भी आस्तिक होकर भी दोनों चीज़े बताऊंगा यदि हम आस्तिक होकर बात करें तो भगवान के दरबार में तालियां बजाने से हम उसके चरणों में लीन हो जाते हैं हमारा ध्यान वहां लग जाता है और यदि नास्तिक होकर बात करूँ तो जब अब तालियां बजाते हो तो आपके आस पास के जिवानों, किटानों, विशानों सब खत्म हो जाते हैं इसलिए तालियां बजाओ और उस भगवान को मनाओ तालियां सब की बजनी चाहिए और जब इब के ताड़ी नहीं बजाओगे तो आगले जनम में बगवान मनमान इसा कर दे सारी हमर दाड़ी बजानी पर जानी इसलिए तालिया जरूर बजाना बोलो जो तरह महराज गी ओ मेरे को तीला लखे लादे ओ तो तिरा में अवतारी मा ओनी का किसा खेलनी राड़ा मेरी कुख पैजड़ दिया ताला मेरा राजी राम करा दे ओ जोग राम अवतारी मेरा राजी राम करा दे ओ जोग राम अवतारी मेरे को जिदान किना दे ओ जोग राम अवतारी मुलाचा द्राप बावादी जाहा आये रोएदा सूट सरट सरवे वैठी बापा तिरे पिसर मेरी सुमी गोद सजा दे रहा तिरे पिसर मेरी सुमी गोद सजा दे रहा दे हो तिरे बोधी लाल केला दे रहा दे हो जो दिरा मेरी आवतारी कर दो कर दो कर दो कर दो सासू सो जा बोल सुना के किसे कुए में पढ़ जा जा के कोई कुए में पढ़ जा जा के कोई कुए जोड बता दे हो जो तिरा में अवतारी किर दो कोई कुए जोड बता दे हो जो तिरा में अवतारी किर गोशे लान यदा दे रो जो तिरा में अवतारी में अवतारी में दर सिंग में नाम बताया कटेसरा गाम में नाम बताया कटेसरा गाम में नाम बताया कवल बता दे मिलाते वो जो तिरा में अवतारी किर गोशे लान खिलाते वो बोलो बबा जो तिरा में महाराज की